हेलो, मेरा नाम है चंद्रहास, Study Smart में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम देखेंगे computer awareness का पार्ट 4 और पार्ट 4 में आपको बताऊंगा सॉफ्टवेयर के बारे में, क्या होते हैं सॉफ्टवेयर, कितने टाइप्स होते हैं, सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि यहाँ पे क्या-क्या टॉपिक्स मैं आज डिस्कस करूँगा आपके साथ। एक तो होगा आपका सॉफ्टवेयर क्या होता है, उस फिर उसके टाइप्स क्या होते हैं, BIOS क्या होता है, किसे कहते हैं, डिस्क कंप्रेशन क्या होता है, defragmentation किसे कहते हैं और Language Translator के रूप में क्या-क्या यूज़ किया जाता है। तो ये सारे हमारे टॉपिक्स होंगे इस वीडियो के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बात करता हूँ सॉफ्टवेयर की। तो सॉफ्टवेयर जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि इसे कभी-कभी एब्रीविएट किया जाता है एच डब्ल्यू या एस फॉरवर्ड स्लैश डब्ल्यू, इससे ये होता है आपका सॉफ्टवेयर के लिए यूज़ किया जाता है। तो सॉफ्टवेयर होता क्या है, देखिए छोटा सा डिफरेंस होता है सॉफ्टवेयर हार्डवेयर में। हार्डवेयर कंप्यूटर का वो पार्ट जिसको आप टच कर सकते हैं, उसको या दूसरे शब्दों में कहें तो ख़राब कर सकते हैं, तोड़ सकते हैं, फील कर सकते हैं, मतलब फिजिकल जिसकी अपीयरेंस होती है वो क्या होता है आपका हार्डवेयर। सॉफ्टवेयर क्या, जो आपको केवल दिखता है, उसे आप टच नहीं कर सकते हैं, छू नहीं सकते हैं, वो आपका क्या होता है सॉफ्टवेयर। तो यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है software is a collection of instructions, कि सॉफ्टवेयर क्या होता है, इंस्ट्रक्शंस का क्या होता है कलेक्शन, या आप कह सकते हैं इसे कलेक्शन ऑफ प्रोग्राम्स। इंस्ट्रक्शन से बनते हैं प्रोग्राम और प्रोग्राम से बनता है आपका सॉफ्टवेयर। तो जब हमारे पास बहुत सारे प्रोग्राम्स होते हैं और उनका कलेक्शन होता है, और वो प्रोग्राम्स क्यों होते हैं, ताकि हम कंप्यूटर को बता पाएँ कि हमको क्या काम उससे करवाना है। क्योंकि हम ऐसे कंप्यूटर के सामने बैठ के बोलेंगे तो कंप्यूटर काम करने से रहा। आप सब कुछ कंप्यूटर में लगा के रखिए, सारे पार्ट्स उसके कनेक्ट करके रखिए, लेकिन अगर उस कंप्यूटर में आपका सॉफ्टवेयर का पार्ट नहीं है, सॉफ्टवेयर नहीं है, तो वो कंप्यूटर आपका केवल एक डिब्बा भर होगा और उसमें कोई भी काम हो नहीं पाएगा। जैसे हमारे लाइव एग्जाम्पल होते हैं, जैसे हमारे हमारा शरीर है उसकी आत्मा होती है, तो ऐसे ही कंप्यूटर का एक आत्मा समझ सकते हैं क्या है, सॉफ्टवेयर है, जिसे हम देख नहीं सकते हैं, छू नहीं सकते हैं, महसूस नहीं कर सकते हैं कि वो मौजूद है कहीं पर, लेकिन उसके बिना आपका कुछ हो नहीं सकता है। तो ये सॉफ्टवेयर जो होता है ये आपका जो कंप्यूटर है और जो हमारा ह्यूमन यूज़र है उसके बीच में ब्रिज का काम करता है। मतलब हम प्रोग्राम बनाते हैं, प्रोग्राम बनाते हैं तो वो प्रोग्राम कंप्यूटर से वो सारे काम करवाते हैं जो कि एक कंप्यूटर को करने चाहिए। तो सॉफ्टवेयर का काम हम इसीलिए करते हैं। और सॉफ्टवेयर का मेन काम यहाँ पे क्या होता है, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है कि ये इंटरेक्ट करता है हार्डवेयर के साथ और उनके, उनके जो टास्क होते हैं वो परफॉर्म करवाने में हेल्प करता है। तो ये होता है आपका सॉफ्टवेयर। अब हम चलते हैं सॉफ्टवेयर के टाइप्स पे, कितने तरह के सॉफ्टवेयर आपके पाए जाते हैं। एक होता है आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर, एक होता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, एक होता है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। हालांकि कभी-कभी यूटिलिटी सॉफ्टवेयर को एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के अंदर ही रखा जाता है। कुछ लोग कहते हैं केवल दो ही टाइप होते हैं, सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, लेकिन यहाँ पे मैंने तीन डिवाइड इसलिए कर दिए ताकि आपको तीनों के बारे में बता सकूँ अलग-अलग कि ये तीनों में क्या डिफरेंस होता है और क्या काम होता है इनका।
तो सबसे पहले हम देखते हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर आपका क्या होता है। जैसा कि यहाँ पे लिखा है, system software is a collection of one or more programs used to control and coordinate the hardware and other application software। कि सिस्टम सॉफ्टवेयर जो आपका प्रोग्राम, आपका जो प्रोग्राम है या कलेक्शन ऑफ प्रोग्राम है, उसका काम होता है कि जितने भी आपके हार्डवेयर लगे हुए हैं कंप्यूटर में, सब में कोऑर्डिनेशन करना, उनको कंट्रोल करना और जितने भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स कंप्यूटर में हैं उन सबको भी कंट्रोल और कोऑर्डिनेट करना। तो ये सारा काम किसका होता है? सिस्टम सॉफ्टवेयर का। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर के कुछ मेन फंक्शंस होते हैं, जैसे यहाँ पे दो पॉइंट्स में लिखा हुआ है। क्या है कि कम्युनिकेट विथ हार्डवेयर डिवाइसेस, जितनी भी हार्डवेयर डिवाइसेस हैं उन सबसे किसी के साथ कम्युनिकेशन करना, इस्टेब्लिश करना, उनको कंट्रोल करना, मॉनिटर करना और उनका क्या प्रॉपर यूज हो सकता है ताकि जो भी हमारे पास हार्डवेयर रिसोर्सेज हैं जैसे सीपीयू, मेमोरी, पेरिफेरल डिवाइस जितने भी हैं उन सब का प्रॉपर यूज़ करना ताकि हम उन सब की हेल्प से अच्छा से अच्छा रिजल्ट कम से कम समय में प्राप्त कर सकें। तो ये कौन कर, काम करता है आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर। दूसरा इसका जो मेन काम है क्या, supports the execution and development of other application software. आपको अगर कोई एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर दूसरा बनाना है तो बिना सिस्टम सॉफ्टवेयर के आप कोई एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं बना सकते हैं। तो किसी भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को क्रिएट करने में आपको सिस्टम सॉफ्टवेयर की हेल्प लगेगी। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर के एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं? पहला एग्जाम्पल इसका है ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम जैसे क्या, विंडोज़। अब बताइए आपके कंप्यूटर में अगर विंडोज़ नहीं होगा, कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम है, विंडोज़ कहूँगा तो आप कहेंगे मैक तो होगा, तो मैक भी नहीं होगा, एंड्रॉयड भी नहीं होगा, ठीक है, ये सब आपके क्या है ऑपरेटिंग सिस्टम है। यूनिक्स नहीं होगा, लाइनक्स नहीं होगा, कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम अगर नहीं होगा तो आप कंप्यूटर से कुछ काम करवा सकते हैं क्या? खुद ही बताइए, कुछ नहीं करवा सकते, आपका कंप्यूटर कुछ नहीं काम कर पाएगा, ठीक है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम एक सिस्टम सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है। जब आपके कंप्यूटर में विंडोज़, मैक या कुछ भी पड़ा होता है तभी वो ऑन होता है, उसके बाद आपको कुछ भी काम करना है, ब्राउज़र ओपन करना है, वर्ड प्रोग्राम ओपन करना है, तभी ओपन वो हो पाता है। दूसरे आपके सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या आते हैं, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ट्रांसलेटर्स, की जो भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ट्रांसलेटर्स होते हैं वो सारे के सारे सिस्टम सॉफ्टवेयर होते हैं। इसी में जाकर के आप वो जो सारी आप प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो कोड करते हैं वो सारी ट्रांसलेशन का काम इसी के तहत ही होता है। इसी तरह आपके कम्युनिकेशन सॉफ्टवेयर्स हो गए, कंपाइलर, इंटरप्रेटर्स हो जाते हैं, कमांड लाइन शेल्स, ये सारे के सारे क्या हैं आपके सिस्टम सॉफ्टवेयर के ही रूप होते हैं या एग्जाम्पल के लीजिए होते हैं। तो एक तरीके से अगर देखा जाए तो सिस्टम सॉफ्टवेयर ही आपका समझ लीजिए एक तरह का हेड होता है आपके कंप्यूटर का, कि उसी के अंदर फिर सारी चीज़ें आपकी अंदर कंटेन होती हैं। जितने भी एप्लीकेशंस हो गए, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर हो गए, सब सिस्टम सॉफ्टवेयर के हेल्प से ही चलती हैं। मतलब अगर सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं होगा तो ना तो आपका एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर चलेगा, ना तो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर चलेगा, कुछ नहीं चलेगा। लेकिन अगर आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर है तब आपके ये दोनों चल सकते हैं, ठीक है। और लेकिन इसका उल्टा ट्रू नहीं होगा, कैसा नहीं कि आपके पास एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं हो, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर नहीं है तो सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं चलेगा। सिस्टम सॉफ्टवेयर तो जी चलेगा ही चलेगा, इन दोनों की हेल्प की ज़रूरत उसे नहीं पड़ती है।
नेक्स्ट देखते हैं क्या है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जैसा कि यहाँ पे नाम से ही आप समझ चुके होंगे, application software is a collection of one or more program used to solve a specific task. जैसे हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, तो ऑपरेटिंग सिस्टम का काम क्या होता है, केवल एक काम नहीं है उसका, बहुत सारे उसके काम हैं। जितने रिसोर्सेज हैं सबको कंट्रोल करना, कोऑर्डिनेट करना। ऐसा नहीं कि ऑपरेटिंग सिस्टम का काम केवल हार्ड डिस्क को कंट्रोल करना है या सीपीयू को मॉनिटर करना है, ऐसा नहीं है। उसको काम होगा सबको कोऑर्डिनेट करना। लेकिन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर जो होगा उसका काम क्या होगा, जिस काम के लिए वो बना है केवल वही काम करेगा वो, उसको और बाहर से किसी भी चीज़ से मतलब नहीं होगा। जैसे एग्जाम्पल में अगर मैं दे दूं पावर पॉइंट, चलिए मैं देता हूं पावर पॉइंट का एग्जाम्पल। तो पावर पॉइंट अगर आप खोलेंगे अपने कंप्यूटर में, लैपटॉप में, मोबाइल में, कहीं पर भी, तो उसमें आप केवल क्या बना सकते हैं, प्रेजेंटेशन बना सकते हैं। ठीक है, पावर पॉइंट में क्या बनाएंगे, प्रेजेंटेशन बनाएंगे। अब इसमें आप एक्सेल का काम कर सकते हैं क्या? एक्सेल का काम इसमें आप नहीं कर सकते हैं। इसमें आप जाके इंटरनेट का काम कर सकते हैं, तो इंटरनेट का काम नहीं कर सकते हैं। इसकी हेल्प से आप और कोई काम कर सकते हैं, प्रेजेंटेशन बनाने के अलावा और कुछ नहीं कर सकते हैं। केवल और केवल एक काम करेंगे, क्या होगा, प्रेजेंटेशन को बनाना। तो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं वो भी कलेक्शन ऑफ प्रोग्राम ही हैं, लेकिन उनका काम केवल क्या होता है, एक होता है। जिस काम के लिए एक या अनेक जो भी होगा वो स्पेसिफिक होगा कि बस उनको उतना ही काम करना है। और ये जो आपके सॉफ्टवेयर्स होते हैं आपके हर जगह यूज़ होते हैं। बैंकिंग इंडस्ट्री ले लीजिए, एयरलाइन, रेलवे रिजर्वेशन, जो भी आपके टेलीफोन, इलेक्ट्रिसिटी बिल, इन सब जगह पे एक सारे सॉफ्टवेयर आपके यूज़ होते हैं। इसके एग्जांपल जैसे आप समझ सकते हैं वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर, जैसे आपका Word, M S Word, M S Office, ये सब आपके क्या हैं, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के एग्जांपल हैं। स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर, स्प्रेडशीट में क्या लगा सकते हैं आप, एक्सेल को लगा सकते हैं। डेटाबेस सॉफ्टवेयर मतलब डेटाबेस मैनेजमेंट में जो काम आते हैं डीबीएमएस में, वो सारे सॉफ्टवेयर आपने नाम सुना होगा ओरेकल वगैरह का। ठीक है, एजुकेशन सॉफ्टवेयर, एजुकेशन सॉफ्टवेयर में देख, देखा होगा आपने बहुत सारे एजुकेशन सॉफ्टवेयर आते हैं जिनकी हेल्प से आप पढ़ सकते हैं, मतलब उनका काम क्या होगा, केवल पढ़ने का। इंटरटेनमेंट सॉफ्टवेयर, ये सारे आपके इसके टाइप्स होते हैं। जैसे आपके ब्राउज़र वगैरह हो गए, तो अगर आपके कंप्यूटर में सोचिए आपका कंप्यूटर है और आपके कंप्यूटर में अगर इंटरनेट तो है लेकिन ब्राउज़र नहीं है, तो आप ब्राउज़ कर सकते हैं क्या इंटरनेट? तो आपके लिए पॉसिबल नहीं हो पाएगा ब्राउज़ करना। तो यही आपके होते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, जिनका काम होता है, उनका जो काम होता है वो वही काम करते हैं। उनका काम पूरा एक पूरे ऑपरेटिंग सिस्टम को हैंडल करना नहीं, केवल एक काम जिसके लिए बने हैं उसी को वो हैंडल करते हैं। और ध्यान में रखिएगा कि अगर आपके पास वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं जिससे आपको काम करना है, तो आप दूसरा फिर उससे ओपन नहीं कर सकते हैं। जैसे अगर आपको मैं एक प्रेजेंटेशन देता हूँ और आपके पास पावर पॉइंट नहीं है, वो सॉफ्टवेयर नहीं है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, तो कंप्यूटर में वो फाइल ट्रांसफ़र तो हो जाएगी, लेकिन ये फाइल आपकी ओपन नहीं होगी। ओपन होने के लिए आपके पास वही प्रोग्राम होना चाहिए जिसमें ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर आपका बना हुआ है। मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं यूटिलिटी सॉफ्टवेयर की। तो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर क्या है? यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है is a collection of one or more programs that helps in the user in system maintenance task and in performing task of routine nature. कि यूटिलिटी सॉफ्टवेयर का मतलब नाम से आप समझ सकते होंगे कि ये भी आपका क्या है, collection of one or more program, एक से अधिक प्रोग्राम या एक प्रोग्राम का कलेक्शन होगा जिसकी हेल्प से आप अपना जो सिस्टम है, मतलब जो कंप्यूटर है, इसके मेंटेनेंस का काम रखते हैं। जैसे आप लोग के पास बाइक होती है या कोई भी हार्डवेयर की जो भी चीज़ होती है उनको आपको मेंटेन करके रखना पड़ता है ताकि वो बराबर चलती रहें, उसमें कोई ख़राबी आ रही है तो उसको आप दूर करते रहते हैं। तो कंप्यूटर में जो भी आपकी ख़राबी आती है सॉफ्टवेयर से रिलेटेड, वो सारा दूर करने का काम कौन करता है? वो सारा दूर करने का काम यूटिलिटी सॉफ्टवेयर करता है। तो इसमें क्या-क्या आते हैं, जैसे एग्जांपल में देखिए एंटीवायरस, एंटीवायरस जितने भी प्रोग्राम आते हैं ये भी आपके क्या होते हैं, स्पेसिफिक ही हैं, ऐसा नहीं इनको सारे काम करने स्पेसिफिक है। एंटीवायरस सॉफ्टवेयर अगर आपने अपने कंप्यूटर में लोड किया हुआ है, अब डाउनलोड है, इंस्टॉल है, तो उसकी हेल्प से आप अपने कंप्यूटर में चेक कर सकते हैं कहीं कोई वायरस तो नहीं है, कोई आपका मलेशियस सॉफ्टवेयर तो आपके पास नहीं है जिसकी हेल्प से आपकी जानकारी लीक हो रही हो या आपका कंप्यूटर स्लो हो रहा हो, परफॉर्मेंस आपके कंप्यूटर की कम हो रही हो, तो सारा काम हम एंटीवायरस सॉफ्टवेयर के थ्रू कर सकते हैं। रजिस्ट्री क्लीनर आते हैं कि आपके पास अगर कंप्यूटर में रजिस्ट्री अगर कोई आपकी करप्ट हो गई हो, काम नहीं कर रही हो, तो वो सारी रजिस्ट्री क्लीन कर देगा, तो क्या होगा कि कंप्यूटर की जो परफॉर्मेंस है वो इम्प्रूव होती है। इसी तरह डिस्क डीफ्रेगमेंटर्स होते हैं, इनका काम क्या होता है ये तो भी आगे मैं बताऊंगा डिटेल में कि इसका काम क्या होता है। Data backup utility, disk cleaner, ये सारे आपके क्या होते हैं, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर होते हैं। इन सब की हेल्प से हम अपने जो कंप्यूटर हो, लैपटॉप हो, मोबाइल हो, जो भी आपके पास डिवाइस हो, उसकी परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने में ये सारे हेल्प करते हैं ताकि जो सिस्टम है हमारा वो स्लो ना हो। तो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के अंदर ये सारे सॉफ्टवेयर्स आपके आते हैं। मतलब इनकी हेल्प से आप कोई प्रेजेंटेशन नहीं बना सकते हैं, कोई प्रोडक्शन का काम नहीं कर सकते हैं, कोई नया सॉफ्टवेयर नहीं डिज़ाइन कर सकते, ना तो कोई आप इसमें ग्राफिक डिज़ाइनिंग का काम कर पाएंगे और कुछ नहीं। ये आपके कंप्यूटर को तेज और अच्छा सुचारू तरीके से चलाने में हेल्प करते हैं। तो ये होते हैं क्या, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर्स। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा कि यूटिलिटी सॉफ्टवेयर क्या होता है। आगे बढ़ते हैं, अब बात करता हूं मैं BIOS की। BIOS से आपके क्वेश्चंस निकल के आते हैं कि BIOS क्या होता है। तो BIOS क्या है, सबसे पहले तो इसकी फुल फॉर्म जान लें। फुल फॉर्म क्या होती है, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, ये है इसकी क्या फुल फॉर्म। और इसके बारे में अगर मैं बताना चाहूँ तो आगे देखिए लिखा है, is the program a personal computers microprocessor uses to get the computer system started after you turn it on. मतलब अगर सिंपल शब्दों में आपको कहूँ तो जब भी आप ये पावर ऑन वाली जो बटन होती है इसको प्रेस करते हैं, तो ये प्रेस करने के बाद जो आपका प्रोग्राम स्टार्ट होता है वो आपका क्या होता है, BIOS होता है, ठीक है। ये आपका स्टार्ट होता है और यही आपका जो प्रोग्राम होता है ये ऑपरेटिंग सिस्टम को लोड करने में हेल्प करता है आपके हार्ड ड्राइव से, ताकि ऑपरेटिंग सिस्टम आपका स्टार्ट हो सके। और माइक्रो प्रोसेसर के थ्रू सारी जानकारी पहुंचाता है कि आपके जो कंप्यूटर या लैपटॉप में जितनी चीज़ें हैं सारी वर्किंग है कि नहीं और क्या-क्या चीज़ें हैं। मतलब एक तरीके से समझिए कंप्यूटर को जगाने का काम करता है और उसको अपने अस्तित्व होने का आभास कराता है कि उसके पास क्या-क्या है। जैसे हार्ड डिस्क है, वीडियो अडाप्टर है, कीबोर्ड है, माउस है, प्रिंटर है, क्या-क्या उससे कनेक्टेड है और सारी चीज़ें चल रही हैं कि नहीं चल रही हैं। आप देखते होंगे अगर कंप्यूटर ऑन करते हैं, लैपटॉप ऑन करते हैं तो पहले एक ब्लैक स्क्रीन सी आती है, उस स्क्रीन पे ये देखते होंगे आप कुछ लिखा रहता है, वो सारे आपकी चेकिंग के प्रोसेस होते हैं कि सब कुछ चेक हो रहा है कि नहीं। और ये जो आपका पूरा प्रोसेस होता है इसे आप हम कहते हैं बूटिंग कहते हैं, ठीक है। बूटिंग, बूटिंग भी आपकी दो तरह की होती है, एक होती है हॉट बूटिंग, एक होती है कोल्ड बूटिंग। हालांकि इतना डिटेल में जानने की जरूरत नहीं है हॉट बूटिंग और कोल्ड बूटिंग में क्या डिफरेंस है, लेकिन आप समझ लीजिए बूटिंग का प्रोसेस का मतलब क्या, कंप्यूटर को स्टार्ट करना। तो ये काम कौन करता है, ये काम करता है आपका BIOS. अब BIOS क्या है, देखिए यहाँ पे जैसे चिप्स ही आपको दिख रही है, यही है आपका BIOS. यहाँ पे देखिए लिखा भी हुआ है BIOS. तो इसमें क्या होता है कि इसमें पहले से ही कुछ इंस्ट्रक्शंस पहले से ही प्रोग्राम किए हुए रखे होते हैं। मतलब हमने इंस्ट्रक्शंस दे दिए रहते हैं पहले से ही इसमें कि इसको क्या काम करना है, जब पावर ऑन होगा तो इसको क्या-क्या काम करना है, ये हम पहले से ही इसमें स्टोर करके रखते हैं। तो जैसे ही पावर ऑन होता है तो इसमें जो भी इंस्ट्रक्शंस हैं वो सारे के सारे क्या होते हैं, एग्जीक्यूट होते हैं। तो अगर आपसे पूछूं मैं कि ये क्या है, आपका सॉफ्टवेयर में आता है या फिर हार्डवेयर में आता है, तो आप क्या बताएंगे। देखिए सॉफ्टवेयर का मतलब क्या, प्रोग्राम हो, सॉफ्ट वो आपका सॉफ्टवेयर में आएगा। हार्डवेयर का मतलब क्या, जिसकी फिजिकल अपीयरेंस हो। तो अगर हम देखें तो इसे हम दोनों के बीच की कैटेगरी में रखते हैं, कहते हैं इसे हम फर्मवेयर। फर्मवेयर का मतलब क्या कि जो सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर दोनों का मिला जुला रूप हो। अब इन दोनों का मिला जुला ये चिप आपकी रूप होती है, इसी में आपके प्रोग्राम भी हैं और ये प्रोग्राम ऐसा नहीं है कि बदल जाने वाला है, कंप्यूटर ऑन ऑफ होने से इसके ऊपर कोई भी प्रभाव आपका नहीं पड़ता है। तो ये प्रोग्राम आपका हमेशा इसमें स्टोर रहता है जब तक आप खुद इसमें डिलीट नहीं करते हैं। जैसा मैंने आपको बताया था किस का टाइप होता है, ये आपका रोम का टाइप होता है, रीड ओनली मेमोरी इसमें होती है, ठीक है। तो आजकल जो हमारे कंप्यूटर्स में यूज़ होती हैं रोम, वो आपकी या तो ई पी रोम होती हैं या फिर आपकी डबल ई पी रोम होती हैं, ठीक है। वो सारी रोम यूज़ होती है, मतलब ऐसा नहीं है कि इनमें जो एक बार आपने लिख दिया वो मिटाया नहीं जा सकता है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि उसको आप जैसे आप अपने वर्ड पैड को खोल करके जैसे मुझे यहाँ का डी मिटाना है तो ऐसे मिटा दिया, ऐसे झटके से मिट गया, अब यहाँ पे केवल ई तक बचेगा, इतना आसान भी इसमें नहीं होता है काम करना, बहुत ही ये आपका टफ काम माना जाता है BIOS की सेटिंग को करना।
तो BIOS आपका अगर आता है तो आप बताएंगे क्या है, फर्मवेयर है। लेकिन आपसे अगर ऊपर ऊपर ही ऐसे पूछा जाएगा तो आप कह सकते हैं इसे सॉफ्टवेयर का ये हिस्सा होता है, क्योंकि इसमें प्रोग्राम होता है। हार्डवेयर को थोड़ा सा तवज्जो हम कम ही देते हैं। और इसका काम क्या होता है, इसका काम होता है कंप्यूटर को स्टार्ट करना। जब भी हम कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं तो कंप्यूटर से रिलेटेड जितनी भी आपकी डिवाइसेज हैं, हार्ड डिस्क हो गई, वीडियो अडाप्टर हो गया, कीबोर्ड हो गया, सब के बीच ये डेटा फ्लो का काम करता है, मतलब सब तक डेटा पहुंचाने का काम करता है। और माइक्रो प्रोसेसर को बताता है कि आपके साथ क्या-क्या यहाँ पे अटैच है आपके कंप्यूटर के साथ में, और आगे ये जानकारी आगे भेजता है कि अब क्या आगे इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना है, जिससे हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो सेकेंडरी आपकी जो स्टोरेज है हार्ड डिस्क, उससे वापस आपके रैम तक आपके पहुंच सके, जिससे आगे का काम शुरू हो सके। तो ये होता है आपका BIOS. ठीक है, मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट आगे हम बढ़ते हैं, देखते हैं डिस्क कंप्रेशन क्या होता है। तो डिस्क कंप्रेशन आपकी क्या है, एक सॉफ्टवेयर यूटिलिटी है, जैसा कि मैंने आपको बताया था यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है। इसका काम क्या होता है, इसका काम होता है कि increase the amount of information that can be stored on a hard disk drive of a given size. मान लीजिए, ऐसे एग्जांपल के थ्रू आपको बताता हूं मैं कि आपके पास एक जीबी का मेमोरी कार्ड है, ठीक है, एक जीबी का आपके पास मेमोरी कार्ड है, और अगर मैं इसमें डालना चाहूँ वन पॉइंट टू जीबी की इंफॉर्मेशन, तो क्या मैं इसके अंदर डाल सकता हूँ? आप बताइए, अंदर ये केवल ज़्यादा से ज़्यादा एक जीबी ग्रहण कर सकता है, लेकिन मैं इंफॉर्मेशन मेरी वन पॉइंट टू जीबी की है, तो जाएगा नहीं जाएगा। तो अगर मुझे नहीं इसके अंदर डालनी ही डालनी है, मैंने सोचा है इस इंफॉर्मेशन को, तो हम यूज करेंगे डिस्क कंप्रेशन का। डिस्क कंप्रेशन का काम क्या होगा कि ये आपके जो भी यहाँ पे इसके अंदर की जो भी फाइल्स होंगी उन सबको कंप्रेस करके इस, इस डिस्क की क्षमता को बढ़ाने का काम करता है। ठीक है, डिस्क की क्षमता मतलब अभी ये इसके अंदर चला तो जाएगा, कंप्रेस करके मतलब उसको दबा के, कंप्रेस का मतलब क्या होता है, दबाना, किसी भी चीज़ को सिकोड़ना। तो ये इंफॉर्मेशंस जो भी आप डालेंगे इसको क्या करेगा, कंप्रेस करके इसके अंदर डाल देगा। एक जीबी के अंदर ही आप वन पॉइंट टू जीबी की इंफॉर्मेशंस को कंटेन कर पाएंगे। तो लेकिन यहाँ पे एक आपने सुना होगा क्या, फाइल कंप्रेसर एक होता है। फाइल कंप्रेसर का मतलब जो किसी इंडिविजुअल फाइल को कंप्रेस करता है। किसी एक फाइल को, मान लीजिए आपके पास कोई वीडियो है एक जीबी की, तो उसे अगर कंप्रेस करके ये पाँच सौ एम बी की बना देगा तो इसे हम क्या कहेंगे, इसने फाइल को कंप्रेस किया है। ठीक है, लेकिन जो हमारा डिस्क कंप्रेसर हो, कंप्रेसर होगा, जो डिस्क को कंप्रेस करने का काम करेगा, तो ये जो आपकी प्रक्रिया होगी ये आपकी हार्ड डिस्क पे आपकी होती है। इसमें आपको खुद से कोई काम नहीं करना है। जैसे इस फाइल को कंप्रेस करने के लिए आपको काम करना पड़ेगा, लेकिन ये सारा काम यहाँ पे जो होगा डिस्क कंप्रेशन का, ये क्या होता है, ऑटोमेटिक होता है। यहाँ पे ये एक जीबी की फाइल को पाँच सौ एम बी में रख लेगा, लेकिन आपको ये दिखेगी एक जीबी में ही। जब आप यहाँ से रिकॉल करेंगे इस फाइल को, तो ये काम क्या होगा कि फिर से इस फाइल को डीकम्प्रेस कर देगा। मतलब यहाँ से जब बाहर आएगा तो इसे डीकम्प्रेस करके फिर से एक जीबी की फाइल में कन्वर्ट कर देगा, जिससे आप उसे देख सकते हैं।
तो ये काम होता रहता है, हमारे जो भी हार्ड डिस्क है उसमें ये काम होता रहता है, लेकिन ये हमको पता नहीं चलता ये सारा काम कैसा होता है, ऑटोमेटिकली होता है बिना हमारी इंफॉर्मेशन के। मतलब हमको ऐसा बताने की भी ज़रूरत नहीं हमसे, ना तो हमसे कुछ पूछने की ज़रूरत होती कंप्यूटर को, ये खुद से काम होता रहता है। नेक्स्ट बात करते हैं defragmentation की। defragmentation क्या है उससे पहले मैं आपको बता दूं फ्रेगमेंटेशन किसे कहते हैं। फ्रेगमेंटेशन का मतलब क्या होता है कि जैसे आपने अपने कोई भी फाइल हार्ड डिस्क में आपने सेव की है, मान लीजिए आपने 10 फाइल हार्ड डिस्क में सेव की है, तो 10 फाइल आपने जो हार्ड डिस्क में सेव की वो ऐसे नहीं होती कि पहली फाइल यहाँ होगी, दूसरी फाइल यहाँ होगी, तीसरी फाइल यहाँ होगी। लाइन से आपको लगता है कि ऐसे फाइल स्टोर होती हैं, लेकिन ऐसा रियल लाइफ में होता नहीं है। ये कैसी होती हैं, आपकी मेमोरी में कहीं पर भी ये आपकी जाके एडजस्ट होती हैं। मान लीजिए एक फाइल आपकी यहाँ पे है, दूसरी फाइल आपकी यहाँ पे होगी, तीसरी फाइल यहाँ पे होगी, चौथी फाइल यहाँ पे होगी, पांचवी फाइल यहाँ पे होगी। तो इस तरीके से फाइल जाके आपकी स्टोर होती हैं। और ऐसा होता क्यों है, क्योंकि हम बार बार इन फाइलों को रिकॉल करते हैं, इस पर कोई भी ऑपरेशन करते हैं। मान लीजिए पहले आपने प्रोग्राम कोई बनाया है वो दस एम बी का है, फिर से आपने बाहर निकाला इसे, फिर से इसे बनाया, अब ये बीस एम बी का हो गया, तो फिर से बताइए क्या उसी मेमोरी लोकेशन पे जा पाएगी जहाँ पे ये दस एम बी की फ़ाइल थी? तो नहीं जा पाएगी। तो फिर बीस एम बी की जहाँ पे भी इसको लोकेशन मिलेगी वहाँ पे जाके ये स्टोर हो जाएगा। तो इसीलिए क्या होता है, हमारी जो फाइल्स होती हैं वो पूरे की पूरे हार्ड डिस्क में से तितर बितर सी फैली हुई होती हैं, और इससे होने से क्या होता है कि हमारी जो हार्ड डिस्क होती है उसके काम करने की रफ्तार क्या हो जाती है, स्लो हो जाती है। अगर सोचिए आपके पास अगर यहाँ पे दस किताबें हैं और जब दस बुक्स मैंने दी हैं आपको संभाल के रखने के लिए, तो अगर आप इन सारी बुक्स को लाइन से रख दीजिए, आपको पता होगा कि कौन सी बुक कौन से नंबर पे है। मैं आपसे पूछूंगा कि आप ये बुक निकाल के लाओ, मान लीजिए यहाँ पे मैं कहता हूँ कि फिजिक्स की बुक निकाल के लाओ, फिजिक्स वाली बुक यहाँ पे रखी है, आपको पता होगा, आप झट से सब चेक नहीं करना है, आप यहाँ से जाएंगे फिजिक्स की बुक निकाल के चले आएंगे। फिर आपसे दूसरी बुक कहूँगा, आपको पता होगा, तो आप बायोलॉजी की बुक कहूँगा तो वो भी आप निकाल के दे देंगे। लेकिन अगर यहाँ पे आपको पता नहीं हो, आपने इस फिजिक्स की बुक को वापस निकाला लेकिन अपनी पोजीशन पे नहीं रखा, अब यहाँ पे रख दिया, बायोलॉजी की बुक को यहाँ से आपने निकाला है और इसको फिर से यहाँ पे रख दिया, तो अब सारी पोजीशन क्या हो रही है, मिसमैच होती जा रही है। फिर से अगर आपसे कहूँगा फिजिक्स की बुक निकाल के लाओ तो आपको देखना पड़ेगा कि फिजिक्स की बुक कहाँ पे रखी हुई है। इसी तरह हमारे कंप्यूटर में भी होता है कि अगर सारी चीज़ें लाइन से नहीं हैं, सब चीज़ें तितर बितर होंगी तो कंप्यूटर को थोड़ा टाइम लगता है फाइल को ढूंढने में, फिर आप तक लोड करने में। लेकिन ऐसा भी टाइम नहीं होता कि एक घंटे का टाइम लगता है, लेकिन थोड़ा डिले होता है जो हमको आभास होता रहता है जब भी आपका कंप्यूटर हैंग होता है। तो आप समझ सकते होंगे कि क्यों ऐसा होता है। आप कोई भी प्रोग्राम जब डबल क्लिक करके ओपन करते हैं तो उसको ओपन होने में टाइम जो लगता है उसका रीज़न यही होता है कि आपके हार्ड डिस्क में क्या होता है, फ्रेगमेंटेशन होता है, जिसकी वजह से फाइल की जो ओरिजिनल लोकेशन थी, जो जहाँ पे पहले सेव थी, वो अब वो वहाँ पे नहीं है। तो कंप्यूटर ढूंढता है वो फाइल कहाँ पे, फिर वो ओपन करके आपके सामने रखता है। तो अगर आपके हार्ड डिस्क में फ्रेगमेंटेशन है तो आपको लॉन्ग टर्म में बहुत सारे नुकसान देखने को मिलेंगे। आपका सिस्टम तक क्रैश हो सकता है क्योंकि हार्ड डिस्क में आपकी बहुत सारे कूड़ा कचरा इधर उधर सब भरा हुआ होता है, तो आपके जो परफॉर्मेंस है वो आपकी स्लो हो जाती है, ये सारी चीज़ें होती रहती हैं।
लेकिन अगर आपको इससे बचना है तो आप यूज़ करते हैं defragmentation का। defragmentation क्या करता है कि आपकी जितने भी यहाँ पे फाइलें होती हैं सबको ले ले करके वो सबको एक साथ रखने की कोशिश करता है। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है कि it picks up all the pieces of data that are spread across your hardware and puts them back together again. मतलब ये आपका अगर यहाँ पे हार्ड, ये हार्ड डिस्क है आपकी, डेटा आपको ऐसे देखने को मिलेगा पूरी हार्ड डिस्क में से फैला हुआ सा, तो ये क्या करेगा, सबको एक साथ रख देगा, तो आपकी जो हार्ड डिस्क होगी वही आपकी क्या होगी, जगह दिखाएगी, सारा का सारा डेटा केवल इतने में ही आपका समा जाएगा, बाकी की जगह आपकी छुट्टी रहेगी आगे प्रोग्राम्स को स्टोर करने के लिए, डेटा को स्टोर करने के लिए। तो ये होता है आपका defragmentation. तो ये काम आपका ऑटोमेटिक नहीं होता है, ये इसकी क्या है, इसके लिए आप कह सकते हैं ख़राब बात भी है, ये काम आपका ऑटोमेटिक नहीं होता, ये आपको खुद से करना होता है। तो आपको करना होगा तो आप सिस्टम में जाकर, एक्सेसरीज में जाके डीफ्रेगमेंट कर सकते हैं अपनी हार्ड डिस्क को। ये काफ़ी टाइम लेता है होने में, ये आपका काम होने में टाइम लेता है, लेकिन आपकी जो यहाँ पे स्पेस होता है वो काफ़ी निकल के आ जाता है हार्ड डिस्क से defragmentation होने के बाद में। तो कंप्यूटर को अगर आपको स्लो होने से बचाना है तो आपको defragmentation करना चाहिए। मेरे ख्याल से आपको समझ में आएगा defragmentation किसे कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, आते हैं अपने लास्ट टॉपिक पे, जो क्या है, Language Translator. Language Translator क्या होता है? Language Translator का मतलब ये है कि जो आपके हाई लेवल लैंग्वेज या मिडिल लेवल लैंग्वेज को आपकी जो लो लेवल लैंग्वेज है, या लो लेवल लैंग्वेज क्या कहूँ, मशीन लेवल लैंग्वेज तो ज़्यादा सही होगा, लो लेवल भी आपकी लैंग्वेज होती है, जो मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है उसे हम कहते हैं Language Translator. आपको पता होगा हमारा कंप्यूटर केवल दो ही अंक समझता है, एक तो जीरो एक तो एक, उसको और कुछ नहीं पता। जैसे यहाँ पे मैंने ये सब कुछ लिख रहा हूँ, ये हाई भी लिखा, तो कंप्यूटर को ये एच आई जी एच नहीं पता है, उसको जीरो और वन के रूप में भी सब कुछ पता होता है और कुछ नहीं। तो Language Translator क्या करते हैं, हम जो कुछ भी प्रोग्राम बनाते हैं उनको एज इट इज़ लेते हैं, फिर उनको इस जीरो और वन के फॉर्मेट में, मतलब मशीन लेवल लैंग्वेज में चेंज कर देते हैं, जिससे कंप्यूटर समझ पाता है कि हम उससे क्या कहना चाहते हैं। तो इसमें तीन तरह के आपके यूज़ होते हैं Language Translator. एक तो होता है आपका असेंबलर। देखिए इसके नाम से तो ऐसा लगता है कि जैसे ये हार्डवेयर का पार्ट है, लेकिन ये होता आपका सॉफ्टवेयर है। असेंबलर आपका लगाया जाता है किसी भी लो लेवल लैंग्वेज से आपकी मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करने के लिए आपका यूज़ होता है क्या, असेंबलर। जैसा कि मैंने आपको शायद पार्ट टू में भी बताया था असेंबलर के बारे में। लो लैंग्वेज जैसे आपकी असेंबली लैंग्वेज हो गई, तो असेंबली लैंग्वेज में जो भी आप प्रोग्राम लिखेंगे तो आप असेंबलर का यूज करेंगे, फिर आप उसको मशीन कोड में बदल पाएंगे। तो ये होता है आपका असेंबलर। तो असेंबलर का काम आप समझ गए होंगे कैसे ये लैंग्वेज को ट्रांसलेट करता है। फिर हम आते हैं कंपाइलर पे। कंपाइलर का काम होता है हाई लेवल की जो लैंग्वेज होती है उनको मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करने का।
हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लेवल की लैंग्वेज में कन्वर्ट करने का काम कौन करता है? कंपाइलर करता है। हाई लेवल की लैंग्वेज जैसे आप सब जानते होंगे, जावा आपकी हो गई, सी प्लस प्लस हो गई, या फिर आपके जितने भी जैसे फोर्ट्रॉन हो गई, सब हाई लेवल की लैंग्वेज थी। फोर्ट्रॉन तो खैर बहुत पहले आई थी, लेकिन पहली हाई लेवल लैंग्वेज में उसका नाम आता है। तो ये सारी जो लैंग्वेज होती हैं, इनमें जब कन्वर्जन का काम होता है तो हम कंपाइलर का यूज़ करते हैं, लेकिन कंपाइलर और इंटरप्रेटर दोनों का ही यही यूज होता है। दोनों ही हाई लेवल की लैंग्वेज को मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करते हैं, लेकिन दोनों में डिफरेंस क्या होता है बस ये आप समझ लीजिए कि आपने जैसे यहाँ पे मैं कहता हूँ कि आपने यहाँ पे दस लाइन का कोड लिखा है, मान लीजिए आपने कंप्यूटर को कोई प्रोग्राम लिखा है और दस लाइन का एक कोड लिख दिया है, तो अगर आप कंपाइलर इसमें लगाएंगे, कंपाइलर क्या काम करेगा, पूरे के पूरे दस लाइन को लेगा, फिर देखेगा इसमें कहीं आपने कोई एरर तो नहीं कर दी है लिखने में। तो अगर आपने कोई एरर की होगी तो आपको पूरे प्रोग्राम को लेकर के एक साथ बता देगा कि इस लाइन में आपकी ये एरर है, मतलब कह देगा लाइन नंबर तीन में कोई सिंटैक्स एरर आपकी मिल रही है, इसको सही करिए। फिर हम आगे बढ़ते हैं, मशीन को ट्रांसफ़र करते हैं मशीन लेवल लैंग्वेज में। लेकिन इंटरप्रेटर का क्या काम होता है, थोड़ा सा डिफरेंट होता है। ये क्या काम करेगा, एक लाइन को लेगा, पहले इस लाइन को लेगा, चेक करेगा इसमें कोई एरर है, एरर नहीं है, फिर दूसरी लाइन पर जाएगा, इसमें कोई एरर है, तीसरी लाइन पर जाएगा, इसमें कोई एरर है। मान लीजिए तीसरी लाइन पे उसको एरर मिलती है तो आगे की लाइंस को एग्जीक्यूट ही नहीं करेगा, मतलब आगे वो कोई चेकिंग का काम नहीं करेगा। पहले कहेगा इस लाइन की जो एरर है इसको आप सही करिए, तीसरी लाइन में जो भी आपकी सिंटैक्स एरर, जो भी एरर आती है, कहेगा पहले इसको सही करिए फिर हम आगे बढ़ते हैं। तो इसको आप सही करेंगे, फिर से रन करेंगे तो फिर तीसरे के बाद फिर से चौथी लाइन पे आएगा, पांचवी लाइन पे आएगा। तो मतलब क्या है, कंपाइलर पूरे प्रो-, पूरे जो आपके प्रोग्राम आपने लिखे हुए हैं एक साथ लेता है, लेकिन इंटरप्रेटर उसको क्या लेता है, लाइन बाय लाइन लेता है, उसको लाइन बाय लाइन चेकिंग का काम करता है। लेकिन दोनों का काम एक ही होता है, हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करने का। तो आपके जो भी कंपाइलर होते हैं, यहाँ पे एक बात आपको और बताता चलूँ, ये आपके प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट तो होते हैं, लेकिन यहाँ पे आपके लैंग्वेज डिपेंडेंट होते हैं। लैंग्वेज डिपेंडेंट का मतलब अगर आपने जावा का कंपाइलर लिया है तो जावा का कंपाइलर किसी और लैंग्वेज को कंपाइल करने में सक्षम नहीं हो पाएगा। तो हर एक लैंग्वेज का कंपाइलर अपना अलग-अलग आता है, तो आपको हर एक लैंग्वेज के लिए उसी का कंपाइलर चाहिए। जावा से आप सी के प्रोग्राम को नहीं चला पाएंगे, सी का प्रोग्राम आपको चलाना है तो आपके पास सी का कंपाइलर होना चाहिए, उससे जावा का प्रोग्राम नहीं चल सकता है। इस तरह की कुछ बातें होती हैं। हालांकि अब आगे टेक्नोलॉजी तो काफ़ी बढ़ गई है, लेकिन अभी तक हमको यही पढ़ाया जा रहा है, तो आप ऐसे ही इसको पढ़ के रखिए। तो ये तो था आपका Language Translator। मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा क्या होता है असेंबलर, कंपाइलर, इंटरप्रेटर। ये सारे के सारे सॉफ्टवेयर ही हैं, आपके सॉफ्टवेयर की कैटेगरी में ही आते हैं ये सारे के सारे। तो भूल कर भी इन्हें हार्डवेयर समझने का काम मत करिएगा। तो मेरे ख्याल से आपको समझ में ये आया होगा। ये था आपका पार्ट 4। अब मुझे थोड़ा सा कंप्यूटर वीडियो में डाउट क्या हो रहा है कि आप एक बात ये बताइएगा कि मैं काफ़ी तेज़ तो आपको नहीं बताता चल रहा हूँ, हो सकता है आपको समझ में ना आ पाए, क्योंकि कंप्यूटर का जो पार्ट होता है मुझे लगता है ज़्यादातर लोगों को आता है, तो हो सकता है मैं थोड़ा फास्ट बता रहा हूँ। तो अगर मैं फास्ट बता रहा हूँ तो कमेंट कर दीजिएगा, तो अगली बार से मैं थोड़ा सा स्लो अपने बातों को रखने का प्रयास करूँगा। जब आप बताएंगे तभी मैं समझ पाऊंगा। तो इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट करके मुझे बताइएगा, वीडियो अच्छा लगा कि नहीं। और नेक्स्ट हम देखेंगे ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है और उसके टाइप्स क्या होते हैं, वो आपको मैं नेक्स्ट वीडियो दूंगा। तो वीडियो अगर अच्छा लगा है तो इसे शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ भी, लाइक करिए वीडियो को, जिससे और लोगों तक भी ये वीडियो पहुंच सके। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही जाके चैनल को सब्सक्राइब करिए, जिससे इस तरह की जो वीडियोज़ हैं आपको मिलती रहेंगी। और आपकी जो भी प्रॉब्लम हो, कोई चीज़ नहीं समझ में आए तो बता दीजिएगा, नेक्स्ट पार्ट में उसे मैं फिर से बता दूंगा। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and bye.